राधे राधे दोस्तों, Vastu tips for home channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, जिन पत्नियों के पति बहुत ज़्यादा कलेश करते हैं या पति मान सम्मान नहीं देते, पति प्यार नहीं करते, पर स्त्री के चक्कर में पड़ गए हैं, तो अगर नवरात्रि के दिनों में पत्नी इस उपाय को कर लेती है तो पति का प्रेम प्राप्त होता है। पति बहुत ज़्यादा अपनी पत्नी से प्रेम करने लग जाता है। नवरात्रों में इस उपाय को अगर एक दिन भी कर लिया जाए तो पति का प्यार मिल जाता है। आज उसी की हम जानकारी दे रहे हैं, परंतु उसे जानने से पहले जो भी दोस्त माता बहनें हमारे चैनल को पहली बार देख रही हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी का बटन दबा करके ऑल पे क्लिक करें, जिससे हमारी वीडियो का प्रति अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। इसमें करना यह है कि माता बहनों को चाहिए कि माता रानी की जब पूजा करती हैं, किसी भी समय, किसी भी वक्त, दिन रात 24 घंटे के अंदर किसी भी समय एकांत में इस उपाय को कर सकती हैं। इसमें करना यह कि माता रानी को कपूर अति प्रिय है और माता रानी पर लौंग भी चढ़ाई जाती हैं। माता रानी के सामने कपूर और दो फूलदार लौंग लेकर के बैठ जाएं। इसके बाद में दो फूलदार लौंगों को अपने हाथ में लेकर के पति का नाम लेकर के सात बार उस पर फूंक मारें। इसके बाद में जो है माता रानी के सामने ओम मम पति वशकराय कुरु कुरु स्वाहा, ओम मम पति वशकराय कुरु कुरु स्वाहा, ओम मम पति वशकराय कुरु कुरु स्वाहा, इस मंत्र का सात बार जाप करके फिर कपूर जलाएं और कपूर जला के फिर माता रानी से अपने पति के प्रेम पाने की प्रार्थना करते हुए उन दोनों लोगों को उस कपूर में जला देना है। और जलाने के बाद में एक चुटकी सिंदूर आपको जो है माता रानी के चरणों से लगा करके अपनी मांग में भर लेना है। केवल इस उपाय को करना है, बिना टोके इस उपाय को करें। देखना पति का अचूक वशीकरण होने लग जाता है। जो कपूर की लौंग की जो भस्म बनेगी उस भस्म को लेकर के पति के कपड़ों पर छिड़क देना, जरा सी छिड़क देना। जो कपड़े पहले से रखे हुए हैं उनमें हल्की सी लगा देना। पति जैसे ही पहनेगा पति का प्रेम आपको प्राप्त होगा। दोस्तों, ये हमने आपको जानकारी दी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री राधे।